नमस्कार साथियों, देश की अर्थव्यवस्था और मौजूदा बजट के बाद हो रही जनमानस को तकलीफ को लेकर आदरणीय राहुल गांधी जी की इस विशेष पत्रकार पत्रकार वार्ता में आप सबका स्वागत है। मैं बगैर किसी विलंब के राहुल जी से दरख्वास्त करूंगा कि वो अपनी बात आपके समक्ष रखेंगे और फिर आपके सवालों का जवाब लेंगे। आदरणीय राहुल जी।
Namaskar, good afternoon. How are you? Everyone, everyone safe? Broadly? Huh? No, no, I mean from COVID. I'm not, I'm not, please, I don't, I don't mean from losing your jobs, I mean from COVID. Uh, no. So I want to, मैं आज जो किसानों की समस्या है, जो दिल्ली के चारों ओर हो रहा है, और बजट पे थोड़े पॉइंट्स रखना चाहता हूं। सबसे पहला सवाल, सरकार किलाबंदी क्यों कर रही है? क्या ये किसानों से डरते हैं? क्या किसान दुश्मन है? मैंने कहा है कि किसान हिंदुस्तान की स्ट्रेंथ है, शक्ति है, और इसको दबाना, मारना, धमकाना सरकार का काम नहीं है। सरकार का काम किसान से बात करने का है और इस समस्या को रिजॉल्व करने का है। Today Delhi is surrounded by our farmers. They are the people who give us sustenance. They are the people who work for us. Why is Delhi being converted into a fortress? Why are we threatening our farmers, beating our farmers, killing our farmers? Why is the government not talking to the farmers? And why is the government not resolving this problem? This problem is not good for our country. It is not good for the peace and harmony in our country. It's not good for our the future of our Kisans. They need clarity. The Prime Minister saying that the offer is still on the table to postpone these laws for two years. What does that mean? Either you believe that you need to get rid of the laws or you don't.
So I feel that this issue needs to be resolved as soon as possible and the government needs to listen because kisans are not going away. मैं किसानों को बहुत अच्छी तरह जानता हूं, ये नहीं जाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे। अंत में सरकार को ही हटना पड़ेगा। फायदा है सबका कि आज हट जाए। तो ये किसानों पे मेरी एक्सपेक्टेशन थी बजट के बारे में कि सरकार हिंदुस्तान के निन्यानवे प्रतिशत लोगों को सपोर्ट देगी। ये बजट एक परसेंट आबादी का बजट है। जो हमारे स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री के लोग हैं, जो हमारे वर्कर्स हैं, किसान हैं, जो हमारी फोर्सेस हैं, उन सबसे आपने पैसा छीन कर लेकर उन्हीं पांच दस पंद्रह लोगों के पॉकेट में डाल दिया है। आप प्राइवेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे हैं, वो भी फायदा उनको मिलेगा। और हिंदुस्तान को किस चीज की जरूरत थी? हिंदुस्तान को अपनी जनता के हाथ में पैसे डालने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि अगर हम अपनी अर्थव्यवस्था को चालू करना चाहते हैं तो वो कंजम्पशन से ही होगी, वो सप्लाई साइड से नहीं हो सकती है। तो अगर सरकार ने न्याय योजना जैसा काम किया होता, अगर स्मॉल मीडियम इंडस्ट्रीज को पैसा दिया होता, उनको प्रोटेक्ट किया होता, इकोनॉमी चालू हो सकती थी। सप्लाई साइड में पैसा देने से इकोनॉमी चालू नहीं होगी। ये इसको ट्राई करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, एक परसेंट को पैसा देते जा रहे हैं, सोचते हैं कि हिंदुस्तान की इकोनॉमी स्टार्ट होगी, नहीं होगी। ये रियलिटी है। और सबसे जरूरी बात, मेरे लिए सबसे जरूरी बात, चाइना हिंदुस्तान के अंदर आता है, हजारों किलोमीटर हमारी जमीन ले जाता है, और आप चाइना को बजट में क्या मैसेज देते हो कि हमारा डिफेंस एक्सपेंडिचर हम नहीं बढ़ाएंगे। तीन चार हजार करोड़ रुपए आपने बढ़ाया, चाइना को आपने क्या मैसेज दिया कि आप अंदर आ सकते हो, आपको जो करना है करो, हम अपनी सेना को नहीं सपोर्ट करेंगे। जो हमारे जवान लद्दाख में है, जो हमारे एयरफोर्स के पायलट्स हैं उनको आज क्या लग रहा होगा कि हमारे सामने इतनी बड़ी कठिनाई है और हमारी सरकार फोर्सेस को पैसा नहीं दे रही है, और जो हमारा है फोर्सेस का है वो उन्हीं पांच दस लोगों को पैसा दिया जा रहा है। इससे देश को फायदा नहीं होने वाला है। मैं दोहरा रहा हूं, इससे देश को फायदा नहीं हो रहा है। इस समय फोर्सेस की कमिटमेंट सेंट परसेंट है, सरकार की पर, सरकार की कमिटमेंट 110% होनी चाहिए। मतलब जो भी हमारी सेना को चाहिए, जो भी हमारी एयरफोर्स को चाहिए, जो भी हमारी नेवी को चाहिए, सरकार को देना चाहिए। ये कौन सी देशभक्ति है कि सर्दी में लद्दाख में हमारी सेना खड़ी है और आप उनको पैसा नहीं दे रहे हो? ये कौन सा नेशनलिज्म है? अब आप सवाल पूछिए।
Thank you sir, I will come one by one.
अच्छा, I have got parliament, so we have to have a slightly limited interaction.
ANI Siddharth.
No, what what view? नहीं, the view that वो जो ऑफर था उसको वो टेबल पे है, वो व्यू। नहीं नहीं, बात तो कर सकते हैं, मगर किसानों का कहना, किसानों की इशू क्या है? किसानों की इशू ये है कि इन कानूनों को वापस लीजिए, और कोई इशू तो है ही नहीं। देखिए हुआ क्या, सरकार ने नोटबंदी की, सरकार ने जीएसटी लागू की, एग्रीकल्चर पे जीएसटी लागू की, आपने हिंदुस्तान की इकोनॉमी को नष्ट कर दिया। उसके बाद कोविड आ गया और जबरदस्त डैमेज हुआ। ब्राइट स्पॉट क्या था? जब हमारी स्मॉल एंड मीडियम बिजनेसेस, बड़े बड़े बिजनेसेस से कोविड को, कोविड से चोट लगी, ब्राइट स्पॉट क्या था? ब्राइट स्पॉट एग्रीकल्चर था। आपको याद होगा कुछ महीने पहले एग्रीकल्चर इज ब्राइट स्पॉट, मतलब किसानों ने काम कर लिया, किसानों ने हिंदुस्तान को बचाया। अब आप उनकी जिंदगी नष्ट कर रहे हो, वो हमारी रीढ़ की हड्डी, अब आप अब उनको मार रहे हो आप, और फिर आप कह रहे हो वन फोन कॉल अवे। मतलब क्या वन फोन कॉल अवे क्या? वो प्रधानमंत्री से बातचीत थोड़ी करना चाहते हैं, वो अपना कानून, ये जो कानून है उसको वापस ले, लेना चाहिए प्रधानमंत्री, और बातचीत क्या है उसमें? तो जो एक हिंदुस्तान का एक ब्राइट स्पॉट था उसको भी आपने तोड़ दिया।
Uma Shankar ji.
राहुल, बहुत सारी अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों ने ट्वीट करके किसान जो आंदोलन चल रहा है उसके प्रति अपना समर्थन जताया है। उस पर विदेश मंत्रालय की प्रतिक्रिया आई है कि ये जो है ये सही नहीं है और तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है इन सब तथ्यों को।
इसमें कुछ, इसमें मुझे इंटरेस्ट नहीं
उन उन ट्वीट्स पे आपकी क्या प्रतिक्रिया और विदेश मंत्रालय
है, कोई, कोई, कोई ओपिनियन नहीं है मेरा। ये, ये, ये हमारा इंटरनल मैटर है, ये किसानों का मैटर है। बात क्लियर है कि ये जो कानून है ये वापस लेने हैं।
Thank you. Uh, PTI, Sanjeev Singh.
Rahul ji, the manner in which the basic rights of farmers, including their human rights, that they are not being provided with water and you know, uh, toilets are not being allowed to be used, and the way they've been barricaded all around. So don't you think, uh, India's image at the international level has taken a beating because of the government's attitude?
Oh, absolutely.
India, Hindustan जाना जाता था गांधी, मतलब गांधीवाद के लिए।
Absolutely.
The way
Absolutely. The reputation of India has taken a massive hit. Uh, not only on how we are treating our farmers, on how we treat our own people, how we treat journalists. Uh, it's taken a massive hit. Our biggest strength, you can call it soft power, has been shattered by the BJP, um, and the RSS. Their mindset.
Uh, Ashish from,
We, we have a combined question.
from ABP. So you, why don't you ask, because Pallavi asked last time, so you ask.
No, I didn't come.
Okay.
Sir, किसानों को जिस तरह से टेररिस्ट बोला जा रहा है, famous film actress Kangana Ranaut, she has again tweeted and said कि ये टेररिस्ट हैं। हम दोनों का ही सवाल है सर, इस पे आपकी क्या?
And also the narrative which is being built up that you are fighting for the farmers, you are being anti-national, and you know They are also being attacked.
No, I said,
The farmers associations are also being attacked there in
तो आपका कहना है कि जो इस देश में खेती करता है वो आतंकवादी है, मतलब देश के 60% लोग आतंकवादी हैं, मतलब सिर्फ आरएसएस के लोग आतंकवादी नहीं है, बाकी सब आरएस, बाकी सब आतंकवादी हैं। ये किसान हैं, अपना हक मांग रहे हैं। सिंपल सी बात है, आप उनका हक छीन के अपने 5-7 मित्रों को देना चाहते हो। जैसे आप हिंदुस्तान की सब इंडस्ट्रीज को मोनोपोली बना रहे हो, वही आप करना चाहते हो। किसान आपसे लड़ रहा है, आप उसको आतंकवादी कह रहे हो।
Uh, Anand from India Today.
Sir, some 120 farmers have been booked so far by the Delhi police under serious charges like sedition and UAPA. Farmer unions claim that some more are missing, still missing.
Yeah.
They don't know where they are, where their whereabouts are not known. What is your opinion of what happened on the 26th of January at the Red, the Red Fort where the flag was hoisted? Those who hoisted have still not been apprehended by the police.
And just to
My, in my, in my last press conference, I said I want to understand who is the person responsible for letting those people into the Red Fort. The Home Minister needs to explain to us what he was doing and why these people entered the Red Fort. That's the explanation that I want to hear.
Thank you, sir. Can we, can we go to Mausami from Aaj?
का एनडीए का जो स्टेटमेंट है उसमें भी कहा गया है कि गणतंत्र कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट है जो इसके पीछे हैं और गणतंत्र दिवस पर जो भी लाल किले पर हुआ।
Okay, why don't you ask?
देखिए, ये डिस्ट्रैक्शन करने की बीजेपी का तरीका है। फैक्ट ऑफ द मैटर है, अगर लाल किले में किसी ने गलत काम किया तो वो होम मिनिस्ट्री की जिम्मेदारी है। होम मिनिस्ट्री का काम है कि उन लोगों को रोकें और उन पे एक्शन लें। होम मिनिस्ट्री को समझाना चाहिए कि वो अंदर घुसे कैसे। Basically, if you look at, if you look at the broader picture, essentially what has happened is that the government is now unable to control the situation. The governance of this country, they are basically unable to handle it. And their incompetence is now coming to the fore. They have messed up the economy. They have messed up the harmony. They have messed up the defense. And they want to keep distracting India with non-events. I am saying that the country is in a dangerous position. I am seeing that the world is in flux. I am seeing that we have a aggressive China on the border. They have a clear vision of what they want to achieve.
We do not have one. We are completely unclear about what we want to achieve. And it is dangerous for the country. When you have a situation on the border like this, you are destroying your economic structure, you're weakening your economic strength. It is dangerous for the country. Like I said in February, COVID is dangerous for the country. I was ridiculed. I am saying it again. The conditions that we are going through are dangerous for the country. The country requires the Prime Minister to take strict, quick action. It requires that the Prime Minister puts money immediately into the hands of our people and starts the economy. It requires that he protects the small and medium businesses who give us jobs. None of that is happening. And it requires, sorry, a clear message to China that you cannot do this with us. You cannot be sitting inside our land and expect that nothing's going to happen. This country is lacking leadership. There is no leadership in this country anymore. There's just talk. There is no understanding. There's no strategy. The thing has come apart. Now, of course, what is there is a media that is controlled. And so, reality of what is going on has not, is not, is not coming out. But believe me, that Maya is going to break. Somebody is going to break that Maya. Maya. And so my constant request to the Prime Minister is do your job. Do your job. You've been elected to do your job. Your job is not to sell this country to 1% of the population. That's not your job. Your job is to protect the Kisans who are standing outside. That's your job. Go hold their hand, give them a hug, and tell them, what is it that I can do for you? Your job is to make sure that small and medium businesses can compete with China. Talk to them. Ask them, because they have the answer to China. So the Prime Minister is basically given up. He is now on a different plane. He's got a beard and that we are going somewhere else now. And the country is not being run. And it's my request to the Prime Minister, please gather up your courage and run the country. Thank you.
Thank you sir.